शास्त्रिय और सिने संगीत के रंगीन ताने बाने लीजी सुनिये सुप्रसिद्ध बाउसुरी वादक पंडित नित्यानंद हल्दिपूर से ममता सिंग की बाचीत पर आधारित इस श्रिंखला की दस्मी करिए शोताओ नमस्कार इन दिनों आप सुन रहे हैं श्रिंखला शास्त्रिय संगीत और सिने संगीत के रंगीन ताने बाने पंडित जी आपका हम बहुत-बहुत स्वागत कर रहे हैं एक बार फिर से नमस्कार आज की इसकड़ी में चर्चा कर रहे हैं पंडित राम नारायन की पंडित राम नारायन ऐसे पहले सारंगी बादक है जिन्होंने सारंगी को विश्च पटल पर पहुँचा दिया फिल्मों में उनका काम नायाब रहा है पंडित जी आप हमारे शोताओं को सारंगी और पंडित राम नारायन के बारे में बताई और उनके वादन की क्या शैली थी सारंगी एक मुश्किल वाद्य है लेकिन बहुत लोग प्रेवाद्य है लोग वाद्य करके प्रशार में आया था लेकिन फिर उसके गले के साथ जो उसकी समानता है उसकी वज़े से उसको आस्ते आस्ते संगित में प्रमुख वाद्य करके जो आया उसका श्रेय मेरे ख्याल से रामनायन जी को ही देना चाहिए पंडित रामनायन जी को और ज्यादा करके ये वार्जी संगत में बचता था पंडित राम नाराइन ने ने थोड़ा प्राधानिय दे के सोलो वार्दन का पचार शुरू किया और तब से सारंगी एक सोलो वार्जी के नाम से भी आजकल सुनाई जेता है अपने शुताओं को हम ये भी बताना चाहेंगे यहां पर कि संगीत कार ओपी ने एर के साथ संगीत में सारंगी का बड़ा ही महत रहा है पंडित राम नाराइन की सारंगी का बहुत इस्तिमाल किया संगीत कार ओपी ने एर साहाब ने पर आधारित है और उसमें जो राम्राइन जी ने जो सारंगी के काम किया है और लाजबाब है सारंगी का पीस जब सुनते हैं तो मन वहाँ अटक जाता है इतना खुब सुरत उन्होंने बजाया उसमें हमारी शुरता बड़े ध्यान से सुन रहे होंगे कौन से सुर लगते हैं ये बताएंगे ये तो खमाज के सुर होते हैं लेकिन थोड़ा लिबर्टी ले सकते हैं रागों में तो उसको मिश्टर खमाज करके बोलते हैं जे तो अब देवदास फिल्म का वोगी सुनवाएं जरूर सुनते हैं जरूर सुनते हैं मुलाएंगे बरते कर मुलाक हम बुलाएं मेरी असरतों से कहें तो कि वे खाब बोल जाएं मेरी असरतों से कहें तो कि वे खाब बोल जाएं अगर इस जहां का मालिक कहने तके तुम पूछे मिलकान की कटापर हमें इस कदर सजाएं मिलकान की कटापर हमें इस कदर सजाएं जलाएंगे तलटेकर मिलकान की कटापर मिलकान की कटापर मिलकान की कटापर मेरी पीरोखीत सद्के तेरी तेरु के तसदके मेरी दिल जजी सी खुशिया तु अगर इसी में तुश है तु खुशी से कर चपाए तु अगर इसी में खुश है तु खुशी से कर चपाए बुनाएंगे बलके पर उन्ही लाप पर बुनाए मेरी हस्परतों से कहे तो तु खुशी से कर चपाएंगे तो यह था देवधास फिल्म का गाना संगीतकार सचिन्दे वर्मन ने बहुत ही खूब सूरथ इस्तेमाल किया था पंडित राम नारायन की सारंगी का और अब पंडित राम नारायन साहप की सारंगी का खूबसूरत जलक हम देखते हैं इस गाने में जो शुरताओं को सुनवाएंगे अधालत फिल्म से मदन मोहन सहाब इसके संगीतकार है फिल्म आये थी 1958 में पंडिजी इस गाने की कुछ बारिकी बताएंगे आप यह गाना मेरे खाल से राक कलावती के स्वरों पर आधारित है और पंडिजी का जो सारंगी का इसमें बजाना है बहुत ही खूफसूरत मतलब जिसको हम लोग सपाट ताने बोलते हैं वो सपाट अंग जो तानों का है वो पंडिजी इतने सफाई से बजाते हैं और मुर्की और खटके जो है वो सुनते वा निकलती है पंडिजी के एक और भी खासियत है जो बोईंग टेकनिक बोलते है जो बो होता है तो वो उनका जो सबसे एक प्लस पॉइंट कहा जाए सकता है कि सोरों का टिकना वो के वज़े से वो सोरों का एक कंट्यूनिटी जो ह कि यूं हस रतों के दाव मुहाबत में धोले है खुद दिल से दिल के बात कहिं और रॉलिये यूं हस रतों के दाव मुहाबत में धोले है खुद दिल से दिल के बात कहिं और रॉलिये यूं हस रतों के दाव घर से चले थे हम तो खुशे थे तलाश में घर से चले थे हम तो खुशे के तलाश में अमराह में खड़े थे वो ही साथ हो लिये खुद दिल से दिल के बात कहिं और रॉलिये यूं हस रतों के दाव मुर्जा चुका है फिर भी ये दिर भूली ही तो है मुर्जा चुका है फिर भी ये दिर भूली ही तो है आप लही तो है अब आपकी खुशी से काटो में तोड़िये खुद दिल से दिल की बात कहीं और रोलिये यूं हस रतों के दाँ मुर्जा चुका है फिर भी ये दिर भूली ही तो है मुर्जा चुका है फिर भी ये दिर भूली ही तो है आप लही तो है अब आपकी खुशी से काटो में तोड़िये खुद दिल से दिल की बात कहीं और रोलिये यूं हस रतों के दाँ मुर्टो को सी चुके तो जमन में ने कहाँ मुर्टो को सी चुके तो जमन में ने कहाँ जमन में ने कहाँ ये चुक से क्यों लगी है और जी कुछ तो बोलिये खुद दिल से दिल की बात कहीं और रोलिये यूं हस रतों के दाँ मुहापत में धोलिये खुद दिल से दिल की बात कहीं और रोलिये यूं हस रतों के दाँ प्रोग्राम के आखिर में अदालत फिल्म की ये खुबसूरत घजल हमने सुनवाई लतामंगेशकर की आवास थी और बहुत ही बहतरीन इस्तिमाल था पंडित राम नाराण की सारंगी का और अब इजाज़त लेने की बारी है शोताओं से लेते हैं इजाज़त कल की कड़ी में किनी दिगज कलाकार की चर्चा हम करेंगे तब तक के लिए इजाज़त चाहते हैं नमस्कार नमस्कार